बड़ी खबर की बात करेंगे गुना में चात्रों को स्पीच देने से ही रुख दिया गया नेजी स्कूल का ये मामला है संस्कृत का श्लोक बोलने पर चात्र के हाथों से माईक छीन लिया गया अकिल भार्ती विद्यार्ती परिशत कारीकरताओं को जो खबर मिली तो उन्होंने इस बात का विरूद किया है प्रदर्शन किया है अकिल भार्ती विद्यार्ती परिशत कारीकरताओं की शिकायत पर पूरे मामले में मामला तर्च हो गया है धार में एक भावनाओं को ठेस पहुचाने का आरोफ लगा है जिला शिक्षा वे भाग आप पूरे मामले की जांच करने में जुटा हुए अशोक अग्रवाल, शिवपरी समर समधाता जोले हुए अशोक मामला क्या है, किस स्कूल का मामला है? पूरे मामले में जांच भी की जांच भी की जानी पूरे देश में आफट की बारिश हो रही है, पहाडों में जहां जोड़दार बारिश हो रही है तो मैदान भी बारिश से बेहाल है, शेहर के शेहर पानी में डूबे हुए मध्यप्रदेश और 36 गड़ में भी बार और बारिश का कहर देखने को मिल रहा है हर तरफ बारिश का प्रहार है गाउं से लेकर शहर तक सैलाब ही सैलाब ही, देखीज़ा पहुच रहे हैं प्रशासन के मना करने के बाद भी लोग जान जुख्यू में डाल कर सेल्फी ली रहे हैं दंतेवाडा के किरिंदूल में लगातार बारिश जे जन जीवन अस्त वियस्त हो गया है घरों में पानी घुच जाने की वज़े से लोगों को भारी परिशानी के सामना करना पड़ रहा है लोगों का आरोप है कि प्रशासन ने उनके लिए कोई विवस्ता नहीं की है घर का जूला भीग जाने की वज़े से ग्रामिड खाना नहीं खा पा रहे हैं जिससे नाराज लोगों ने किरंदूल में रोट को जाम कर दिया, मौके पर पहुची प्रशासन की टीम ने यादयाद बहाल कर आया धमतरी में जमाजम बारिश से जिले के बांधों की तस्वीरे बदलने लगी है प्रदेश के सबसे बड़े गंगरेल बांध की बात करें तो ये डेम पूरी तरह से सूप चुका था पिशले 35 साल में पहली बार ऐसा हुआ था जब गंगरेल बांध का जल इसतर महेज 3 सेंटीमेटर पहुच गया था लेकिन ताजा तस्वीरे बड़ी रहा देने वाली है बांध में पानी के अच्छी आवक हो रही है जले में लगातार होरे बारिश को देखते हुए उम्मीद जताई जा रही है कि बांध में पानी पूरी तरह भर जाएगा गंगरेल बांध में से 36 गड़के कई जिलों को पानी की सफलाई होती है गंगरेल बांध की स्थिती ऐसे रही है जी से भईया जी बताई बीजापूर में भी तेज बारिश हो रही है जिले में बारिश का रेड अलट है यहाँ बारिश के चलते स्कूलों में चुट्टी घोशित कर दी गई है कलेक्टर ने ये आदेश जारी किया है यदि कोई ऐसी गंबीर गटना होती है तो हमारा प्रशाष की अमला जो है पूर्ण रूपेंट मुस्केत तयार है इसमें जो रेस्क्वी टीम भी है हमारी जो नगर से नकी है हमारे जो मैदानी अमले सभी तयार है कांकेर के बाग शेतर में बारिश के बाद नदी नाले उपान पर है लोग जान जो की मिटाल का नदी पार कर रहे हैं लोगों के नदी पार करने का वीडियो सामने आया है जीले में हुई जोड़दार बारिश के बाद पूरिक शेतर में बाड जैसी हालात है MPB बारिश से बेहाल है प्रदेश के कई जीलों में तेज बारिश हो रही है 36 जिलों में बारिश का लट जारी किया गया है इंदोर भुपाल जबलपूर भी बारिश से बिहाल है जबलपूर में कुछ घंटों की बारिश ने नगर निगम के दावों की पोल खुल गई है गड़ा सहित महराणा प्रता वाट के कई घरों में बारिश का पानी आ गया आपको बता दें कि बीते 15 सालों से हर बारिश के मौसम में लोगों के घर में नाली नाले का गंदा पानी आ जाता है लेकिन अब तक समस्या का समधान नहीं हुआ है सिवने में बारिश के वज़ा से वेन गंगा नदी उपान पर है धीम गड़े स्थित बान के पांच गेट खोल दिये गया है बान से 35,000 क्यू से एक पानी छोड़ा गया है बाला खाट महराश्ट के गोंदिया और भंडारा के निशले इलाकों में अलट जाली कर दिया गया है वेर रपोर्ट न्यूस एटीन